आपका स्वागत है, मेरा नाम है अदित्या, आज हम बात करेंगे रॉट्वाइलर के बारे में दोस्तो रॉट्वाइलर का ओरिजिन जर्मनी के एक टाउन रॉट्वाइल से है इनको ऐसा ड्रोवर डॉग ब्रीड किया गया था ताकि वो भेड, बकरी और दूसरे लाइफ स्टोक आनिमल्स को चरा सके मिडिल एजिस के दौरान बुचर्स और बिजनेसमेन अपने मीट और समान से भढ़े हुए काट खिचने के लिए रॉट्वाइलर का यूज करते थे बट इंडेस्ट्रियल रेवलुशन के टाइम रेलवे के आने से इन डॉग्स की डिमांड कम हो गई रॉट्वाइलर को काम मिलना बंध हो गया और इनकी ब्रीड लगबग खत्म होने के कगार पर आ गई 19th century में यूरोप में डॉग ब्रीडिंग में तेजी आई और 1901 में दे रॉट्वाइलर और लियोन बर्जन कलब की स्थापना होई उसके बाद रॉट्वाइलर को ऐसा पुलिस डॉग यूज किया जाने लगा और वो काम उनको बहुत ही पसंद आया दोस्तो रॉट्वाइलर काफी muscular और strong dog breed है ये first time dog owners के लिए बिलकुल भी recommended नहीं है लेकिन मैंने बहुत से ऐसे first time dog owner देखे हैं जिनके पास रॉट्वाइलर है लेकिन उनकी खास बात ये है कि उन्होंने अपने dog को इत्ती अच्छी तरीके से socialize किया हुआ है कि वो बिलकुल भी aggressive नहीं है और लोगों के साथ काफी friendly भी है तो अगर आप Rotweiler की breed को first time owner होने के बावजूत proper तरीके से रखते हैं तो ये dog आपके बहुत ही अच्छे companion बन सकते हैं आजकल Rotweiler की overbeating की वर्ज़े से इनकी हड्या बहुत ही कमजोर होने लगी है और ये बहुत ही जल्दी अपना weight put on करने लगे है तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि आप अपने Rotweiler को ज़्यादा overfeed ना करे उसकी जितनी need है आप इसको उतना ही खाना दे Rotweiler का bite pressure 328 pounds है और अगर इसने किसी को एक बार पकड़ लिया तो यकीन मानिए उसकी छूटने के chances बहुत ही कम होते है ये dog breed large size की होती है और इनमें males की average height 24 से लेके 27 inches तक हो सकती है और females की average height 22 से लेके 25 inches तक हो सकती है Rotweiler का weight भी काफी जादा होता है इनमें males का average weight 50 to 60 gauges तक होता है और females का 35 से लेके 48 लेकिन इनका weight थोड़ा जादा या फिर थोड़ा कम भी हो सकता है ये पूरी तरीके से इनकी diet पे depend करता है जो ये खाना खाते है दोस्तों बहुत से लोगों को शायद ये ना पता हो कि Rotweiler भी दो टाइप के होते है एक है American Rotweiler एक है German Rotweiler इनमें जादा कुछ तो फरक नहीं होता सिर्फ German Rotweiler की height कुछ cm बड़ी होती है और उनकी tail dog नहीं होती जबकि American Rotweiler की tail dog होती है और वो German Rotweiler से थोड़े cm छोटे होते है ये dog breed अपने owner के लिए और उनकी family के लिए काफी loyal होती है अगर आपके घर में काफी चोटे बच्चे हैं और आप Rotweiler लेना चाते हैं तो बच्चमन से ही दोनों को साथ रखे ताकि बड़े होने पे वो dog बच्चों के साथ comfortably रह सके अगर training की बात करे तो Rotweiler को throughout the life consistent training की ज़रूत होती है अगर आप इनको train नहीं कर सकते तो प्लीज किसी professional trainer को hire कीजिए क्योंकि Rotweiler के लिए training काफी important होती है ताकि ये आपकी बातों को मानना सीखे Rotweiler का short और smooth coat होता है जिसे हफते में कम से कम एक बार जरूर brush करना चीए ये दो coat color में पाये जाते हैं एक है black और mohogany और एक है black और tan जिसका shade थोड़ा dark या फिर थोड़ा light हो सकता है Rotweiler की price इंडिया में around 18-25,000 रूपीज तक है इनका litter size 6-8 puppies का होता है और इनकी average life span 8-11 years तक हो सकती है तो दोस्तो ये था आज का हमारा अपिसोड रॉटवाइलर के बारे में और popular dog breed के बारे में जानने के लिए subscribe करें हमारे चैनल को, like करे, share करे और comment करें इस वीडियो पर